सब्सक्राइब कीजिए टीचर Education चैनल को और साथ ही दबाइए बेल आइकन को Education संबंधित वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
D.EL.ED के शिक्षार्थियों, आज मैं डॉक्टर ज्ञानदेव मणि त्रिपाठी आपके साथ कुछ अन्य शैक्षिक संस्थाओं की चर्चा करूँगा। अपनी पिछली बातचीत में हम लोगों ने एससीईआरटी और सीमैट के बारे में जाना था। आज हम डायट, बीआरसी और सीआरसी की चर्चा करेंगे। आप सब जानते हैं कि स्वाधीन भारत में शिक्षाई विकास को जानने और समझने के लिए जो पहला आयोग बना था उसका संबंध विश्वविद्यालयों से था, जिसे हम डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग या विश्वविद्यालय आयोग कहते हैं, सैंतालीस अड़तालीस उनचास का। उसके बाद माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन हुआ और पहली बार चौंसठ छियासठ के कोठारी आयोग ने संपूर्णता में शिक्षा की जांच की, जिसके आधार पर उन्नीस सौ अड़सठ की राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी थी। उन्नीस सौ अड़सठ की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बाद एक लंबा दौर चला जिसमें भारतीय शिक्षा को अपना आकार ग्रहण करने का मौका मिला था। उन्नीस सौ छियासी वह काल है या वह समय है, वह वर्ष है जब एक नई शिक्षा नीति अपने नए रूप में हमारे सामने आती है। तब हमने पहली बार यह जानने की कोशिश की थी कि शिक्षा की चुनौतियां क्या है और उसके आधार पर शिक्षा नीति क्या होगी और इसे, इसका क्रियान्वयन कैसे किया जाएगा। एक तरह से देखें तो उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति ने एक दृष्टि हमें यह दी थी कि हम कैसे अपनी शिक्षाई नीति का ठीक-ठीक पालन या अनुपालन सुनिश्चित कर सकते हैं। उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति ने एक जिला स्तरीय ऐसे संस्थान की परिकल्पना की थी जो जिला स्तर पर स्कूली शिक्षा का नेतृत्व कर सके या उसे नेतृत्व प्रदान कर सके। तो उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति के आधार पर डायट की स्थापना हुई और यह तय किया गया कि देश के हर प्रत्येक जिले में एक डायट या जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा, जिसके प्रारंभ में सात महत्वपूर्ण विभाग रखे गए थे। सेवा पूर्व अध्यापक शिक्षा विभाग, कार्यानुभव विभाग, जिला संसाधन इकाई जिसे तब डीआरयू कहा जाता था, सेवाकालीन विभाग, पाठचर्या सामग्री विकास और मूल्यांकन विभाग, नियोजन एवं प्रबंधन विभाग। इन विभागों को अलग-अलग कार्य आवंटित किए गए थे, अलग-अलग काम दिए गए थे। आप सबको डायट आने जाने का शायद अवसर मिला होगा। आपने देखा होगा कि डायट में ये सभी विभाग मिलजुल कर काम करते हैं और सबकी चिंता में उस जिले की स्कूली शिक्षा को बेहतर बनाना शामिल है। जिला स्तर पर जब भी किसी शिक्षाई कार्यक्रम की शुरुआत होती है, डायट को उसका एक तरह से नोडल बनाया जाता है, या हम कहें कि वो नोडल संस्था होती है किसी भी कार्य को जो स्कूली शिक्षा में होना है उसको लागू करने के लिए। तो एक जो चक्र है राज्य स्तर से एस का, डाइट का, बीआरसी का और सीआरसी का, तो डाइट जिला स्तर पर अपने बाद प्रखंड स्तरीय संस्थान या खंड स्तरीय संस्थान, बीआरसी और उनके नीचे सीआरसी से मिली हुई जानकारियों, सूचनाओं और फीडबैक को ऊपर की तरफ भी ले जाने का काम करता है, यानी एस की तरफ भेजने का काम करता है। और वहीं स्थानीय स्तर पर जो हमारी आवश्यकताएं हैं, जो ज़रूरतें हैं, उसे भी पूरा करता है। कहने का तात्पर्य यह है कि यदि शिक्षकों को किसी खास विषय के किसी खास बिंदु पर एक बड़ा समूह है शिक्षकों का ऐसा उस जिले का जो महसूस कर रहा है कि हमारे बच्चे इस बात को ठीक से अभी नहीं समझ पा रहे, इसके लिए हमें कोई नई रणनीति तलाशनी होगी, तो वे अपनी समस्या डाइट के साथ साझा कर सकते हैं और डाइट उनकी इस शिक्षाई समस्या का समाधान करने की कोशिश करता है कि ज़िले में यदि एक जैसी कोई समस्या उभर कर सामने आ रही है तो उसका समाधान कैसे किया जा सकता है। साथ ही साथ डाइट का जो एक महत्वपूर्ण विभाग है जहां नियोजन और प्रबंधन संबंधी कार्य है, क्योंकि हमने जाना है कि राज्य स्तर पर तो एस और सीमैट दो संस्थाएं हैं, एक अकादमिक नेतृत्व के लिए, एक शैक्षिक प्रशासन के नेतृत्व के लिए, लेकिन जिला स्तर पर सीमैट की कोई ऐसी इकाई नहीं है। इसलिए यह कार्य भी डाइट को करना पड़ता है कि वह अपने जिले में कार्यरत शैक्षिक पदाधिकारियों और विशेष करके जो हमारे प्रधानाध्यापक हैं, प्रधानाचार्य हैं, उनका प्रशिक्षण सुनिश्चित करे ताकि इनके बीच में एक समन्वय बना रहे और हम उस जिले की शिक्षाई समस्या का समाधान करने में सक्षम हो सकें। ऐसी ही एक संस्था जो डाइट के साथ साथ प्रखंड स्तर पर काम करती है, उसे हम प्रखंड संसाधन केंद्र के नाम से जानते हैं। आप सबको अवसर मिला होगा प्रखंड संसाधन केंद्र में भी जाने का, और आपने महसूस किया होगा कि जो व्यवस्था है बीआरसी की, वह एक प्रखंड में एक बीआरसी होता है। जैसे एक जिले में एक डाइट है, वैसे ही एक खंड या प्रखंड में एक बीआरसी या ब्लॉक रिसोर्स सेंटर होता है, जहां एक प्रखंड संसाधन केंद्र के समन्वयक होंगे और कम से कम तीन विषय विशेषज्ञ रखने की या उनकी सेवा लेने की परिकल्पना की गई थी प्रारंभ में। यहाँ एक जानकारी की बात और भी है कि जो बीआरसी और सीआरसी का संगठन है वह वास्तव में डीपीईपी की देन है, या कहें कि उस समय की समझ है कि हमें जिला स्तर पर और के नीचे प्रखंड स्तर पर और संकुल स्तर पर भी ऐसे अकादमिक संस्थाओं की या संगठनों की ज़रूरत है। तो बीआरसी एक ऐसी जगह है जहाँ हम शिक्षाई परिचर्चा छोटे स्तर पर कर सकते हैं। सभी शिक्षक तो राज्य स्तर पर या केंद्र के स्तर पर N C R T S C R T CMET तो नहीं जा सकते। जिले में भी एक बारगी यदि उस जिले में दस हज़ार प्रारंभिक विद्यालय के शिक्षक हैं तो कोई काम दस हज़ार लोगों के साथ या बारह हज़ार लोगों के साथ एक साथ करना संभव नहीं होगा। लेकिन प्रखंड में जब संख्या कम होती है, शिक्षकों की हम एक साझी समझ बना सकते हैं, साथ बैठ के कोई निर्णय ले सकते हैं, तो बीआरसी वास्तव में उस शैक्षिक वातावरण के निर्माण के लिए बनाया गया था जिसमें हम शिक्षक और शिक्षा से जुड़े हुए जो बाकी अभिकरण हैं, अभिभावक और शैक्षिक पदाधिकारी, छात्र भी, वे मिलजुल कर शिक्षा के बारे में वहाँ की जो स्थानीय ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के रास्ते तलाश सकें। अब विषयवार जो प्रशिक्षण है वो यहाँ से होता है। अब आप ऊपर से यदि देखना शुरू करें तो प्रशिक्षण की जो चर्याएं या प्रशिक्षण का जो कार्य एस सी आर टी ने निर्धारित किया है वो अब एक तरह से प्रखंड पर आके क्रियान्वयन का काम मुख्य रूप से इन बी आर सीज पर निर्भर करता है कि हमारे प्रशिक्षणों में कितनी गुणवत्ता आ पाती है, यह पूरे तौर पर हमारे बी आर सी पर निर्भर करता है। क्योंकि आमतौर पर ये प्रशिक्षण जो भी आवासीय या गैर आवासीय प्रशिक्षण चलते हैं वे सब प्रखंड स्तर पर ही संचालित होते हैं। इनके साथ साथ जो बीआरसी की सहयोगी संस्था है एक तरह से, जिसे हम संकुल संसाधन केंद्र या सीआरसी कहते हैं, जो आमतौर पर आठ या दस स्कूलों को मिलाकर एक सीआरसी बनता है। यह एक सीआरसी आठ या दस स्कूलों का एक तरह से अकादमिक संकुल है। अकादमिक संकुल कहने का तात्पर्य यह है कि इसमें कोई किसी का नेतृत्व करता नहीं है, बल्कि ये सब आपस में एक दूसरे के सहयोगी हैं। मिल बैठकर एक स्तर बनाते हुए, यदि मान लीजिए हम जमीन पर बैठकर बात करना जिसे कहते हैं, तो सभी स्कूल के शिक्षक एक साथ जमीन पर बैठकर अपनी जमीनी समस्याओं के समाधान के रास्ते तलाशते हैं। यहाँ इसकी संकल्पना जब की गई थी तो यही ध्यान में रखा गया था कि यह सबसे करीब का शैक्षिक संगठन है स्कूल के, अतः स्कूल में चलने वाली गतिविधियों का सबसे सही हाल यदि कहीं देखा जा सकता है तो वह सीआरसी होगा। यानी सीआरसी अपने कम से कम इन आठ दस स्कूलों को मिलाकर बना हुआ एक ऐसा केंद्र है जहां उसकी शैक्षिक समस्याएं न सिर्फ चर्चित होती हैं या चर्चा में आती हैं, बल्कि उनका समाधान भी ढूंढा जाता है। जैसे कई ऐसे संकुल संसाधन केंद्र इस देश में हैं जहां एक दिन तो मिलते ही हैं सभी शिक्षक। शिक्षकों की संख्या जिन संकुलों में ज़्यादा है, वहाँ अब दो दिन मिलने का कार्यक्रम चल रहा है। एक दिन आधे शिक्षक और दूसरे दिन आधे शिक्षक आते हैं और वे अपनी समस्याओं का वहाँ आदान प्रदान करते हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी स्थान विशेष पर शून्य की समस्या, शून्य की अवधारणा समझाने में बड़ी समस्या आ रही है और बच्चे जो हैं वो शून्य की अवधारणा तीसरी चौथी कक्षा में नहीं समझ पा रहे हैं। मैं सिर्फ उदाहरण के लिए ये कह रहा हूँ। तो ऐसे में हो सकता है कि उसी संकुल के किसी अन्य विद्यालय में पढ़ाने वाले शिक्षक के पास ऐसी कोई तरकीब या तकनीक हो जिससे उन्होंने शून्य की अवधारणा अपने बच्चों को समझाई हो या उन तक पहुंचाने में सफलता पाई हो। आमतौर पर आप देखेंगे कि हम पर स्थानीय भाषाओं का, जो हमारी सीखी हुई भाषाएं हैं, उस पर प्रभाव पड़ता है। विशेष करके हिंदी, जिसे हम हिंदी पट्टी कहते हैं, वह भी विविध रूपों में बोली जाती है। एक ऐसा व्यक्ति जिसकी मातृभाषा भोजपुरी हो, वह तालव्य श बोलने में कठिनाई का अनुभव करता है। उसको तालव्य श बोलने में कष्ट होता है इसलिए क्योंकि उसकी मातृभाषा में तालव्य श नहीं है। ऐसे में यदि हम चाहते हैं कि भोजपुरी क्षेत्र में रहने वाले बच्चे प्रारंभ से ही तालव्य श को ठीक ठीक उच्चारित कर सकें या उनका उच्चारण ठीक से कर सकें, तो ये ऐसी छोटी छोटी बातें हैं जिसका हम समाधान संकुल पर बैठकर निकाल सकते हैं। हो सकता है कि उस भाषिक क्षेत्र में, उस भाषाई क्षेत्र में, यानी जहाँ भोजपुरी बोली जाती है, उस क्षेत्र विशेष में ऐसे शिक्षक हों जिन्होंने, जिनके पास इस समस्या का कोई समाधान हो। तो ऐसी छोटी छोटी शिक्षाई समस्याएं जिनका समाधान हम मिल बैठ कर कर सकते हैं, इसके लिए संकुल संसाधन केंद्र की स्थापना की गई थी। और वैसे यदि आप देखें तो विद्यालय की समस्याओं का निदान संकुल संसाधन केंद्र पर, यदि वहाँ भी संभव न हो तो प्रखंड या खंड संसाधन केंद्र पर, यदि वहाँ भी संभव न हो तो फिर डाइट में, और वहाँ भी संभव न हो तो फिर एससीईआरटी में, और वहाँ भी यदि समस्या का समाधान नहीं मिलता तो एनसीईआरटी तक जाया जा सकता है। और इस तरह से स्कूल जो हमारी सबसे महत्वपूर्ण इकाई है, उसका जुड़ाव इन सभी शैक्षिक संस्थाओं से संभव हो सकता है। और हमारे जो शिक्षक इन विद्यालयों में काम करते हैं, उनकी समस्याएं भी समाधान की तरफ बढ़ें, उनकी समस्याओं का भी समाधान हो। ये ये सभी केंद्र मिलकर, मतलब संकुल संसाधन केंद्र, प्रखंड या खंड संसाधन केंद्र और डाइट मिलकर कर सकते हैं। तो आज की इस चर्चा में हम ये कह सकते हैं कि ये हमारी जो तीन संस्थाएं हैं, जो विशेष करके हमारे जिले, हमारे प्रखंड और हमारे संकुल की और शिक्षा के लिए न सिर्फ जिम्मेदार हैं, बल्कि इनका आपसी समन्वय यह निर्धारित कर पाता है कि हमारे विद्यालय की या हमारे जिले के विद्यालयों की कक्षाई गतिविधियां कैसी चलेंगी, हमारे विद्यालय कितने प्रभावकारी ढंग से अध्ययन अध्यापन का संचालन कर पाएंगे। तो मुख्य रूप से इन अकादमिक संस्थाओं में आपसी समन्वय की आवश्यकता है। हम जानते हैं कि आप सभी D.EL.ED के जो प्रशिक्षु हैं वो इन तीनों संस्थाओं में कभी न कभी आए गए जरूर होंगे और अब जब आप इन संस्थाओं के पास जाते हैं तो अपेक्षा रहेगी कि D.EL.ED के प्रशिक्षु होने के नाते आप यदि कोई छोटा मोटा शोध करते हैं या इस तरह की कोई भी, यदि आपने कोई अच्छा सा कोई टीएलएम ही बनाया है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल बनाया है, शिक्षण अधिगम सामग्री बनाई है, तो उसे साझा किया जाना चाहिए अपने मित्रों के साथ। और संकुल पर जब हम बैठते हैं तब तो ये तय करके हमें बैठना चाहिए कि हम वहाँ शिक्षाई बातचीत ही करेंगे और केंद्रित करेंगे अपने आप को अपनी उन शिक्षाई समस्याओं पर जो जिनसे हमारे स्कूलों में पढ़ाई लिखाई बाधित हो रही है। जब हम प्रखंड में जाएं, अब ध्यान में रखिएगा, इन संस्थाओं का निर्माण या विकास इसलिए नहीं किया गया था कि यहाँ सिर्फ आंकड़ों का संकलन किया जाएगा। हम आंकड़ों का संकलन सिर्फ नहीं करते, हम यदि इन केंद्रों पर आंकड़ों का संकलन करते हैं तो उसका विश्लेषण करना, निष्कर्ष निकालना और उसके आधार पर अपनी कक्षाई गतिविधियों को संयोजित करना हमारी जिम्मेवारी है। ऐसा नहीं कि हमने कुछ आंकड़े इकट्ठा किए, किसी पत्रांक के माध्यम से कुछ आंकड़े हमारे पास आए, उन आंकड़ों को हमने आगे भेज दिया और हम निश्चिंत हो गए। फिर इस तरह के आंकड़ा संकलन के लिए इन केंद्रों का निर्माण नहीं किया गया था। इसलिए यह ध्यान में रखना है कि ये संस्थाएं अकादमिक चरित्र रखती हैं, इसलिए हम सबको इनके अकादमिक यहाँ आकर अपने शिक्षाई व्यवहार बरकरार रखना चाहिए और शिक्षा के बेहतरी के लिए इन संस्थाओं को काम करते रहना चाहिए।